स्वागतनी करोगे हमारा क्या होना चाहिए कोई classes कर लिए उसको revise कैसे करने चाहिए बराबर classes हमारे attempt के कितने मेने पहले complete हो जानी चाहिए सो classes अगर जल्दी कर ली तो amendment कैसे cover करना चाहिए उसके लावा जो classes जल्दी जल्दी करेंगे सब हम भूल जाएंगे न उससे मुझे motivation मिलेगा और ये वीडियो को please last तक देखना because this video can be a game changer for you मुझे लगता है अगर आपने शुरुवात ही बढ़िया करी planning बढ़िया करी तो आपका execution भी उस planning के line में जाएगा और जितना बढ़िया planning उतना बढ़िया execution और उतना ही बढ़िया आपका जल्दी जल्दी result आएगा ठीक है तो पहला time में pass होना rank आना ये सब में सबसे पहला step होता है proper planning उसमें आपकी help मैं करूँगा but वो help मैं आपकी करूँ उसके लगा आपको पूरा ये वीडियो देखना पड़ेगा last तक ठीक है जादा stretch नहीं करूँगा सिफ relevant relevant बाते करूँगा तो शुरू करें आज असर शुरू करतें सबसे पहली बात मैं मान रहा हो कि classes आपकी सारी bending है ठीक है अगर को इस classes आपकी हो चुकी है तो उसको कैसे revise करना है उस पर भी guidance दूँगा लेकिन सबसे पहले अगर आपने अभी तक शुरू ही नहीं कि आप अपनी CA inter clear किये और आपका attempt यहां किदर fall कर रहा है ठीक है तो सर क्लासेस हमको कब तक शुरू करनी है what is the ideal time to start the classes मेरा ऐसा मानना है जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी सर जल्दी जल्दी शुरू करना चीह है हाँ जल्दी शुरू करना चीह सका reason बताता हूं मै जब आप classes जल्दी शुरू करते हो तो classes खतम भी आपकी जल्दी होगी attempt से पहले और जितना जल्दी आपकी attempt से पहले classes complete होगी उतना आपको समय मिलेगा self study करने के लिए last में और इतियास गवाए किसी भी अपने senior से पूछ लेना CA final pass करने के लिए क्या जरूरी है सिफ classes देखना या classes देखने के बाद self study भी करना तो answer हमेशा दूसरा वाला रहेगा classes देखना उसके बाद adequate self study self practice करना आप किसी भी इंसान से पूछना जो clear नहीं कर पया हमेशा यही बोलेगा classes देख लिए थी self study को time नहीं मिला ठीक है तो self study को समय मिले इसला आपको शुरू जल जल करना चाहिए ठीक है it is okay एक साल डेड़ साल दो साल धाई साल पहले बड़ जब भी आपके लिए possible हो तब आपको शुरू करना चाहिए ठीक है पहली चीज़ अब मुझे पता आपका counter क्या आएगा कि sir classes जल्दी शुरू कर लेंगे ना तो हम तो भूल जाएंगे याद ही नहीं रहेंगा ठीक है तो अब एफार को लंबे समय तक याद कैसे करें विकाउज आप डेड़ दो साल धाई साल पहले क्लास लेके बैट जाओगे तो उसके लिए जब आप बैच देखोगे ना तो मैं आपको गाइड करूँगा लास्ट में जब बैच कंप्रेशन के लास्ट में विड़ा लूँगा मैं कि इसको अभी याद कैसे रखना है तो इसको रेगुलर इंटर्वल्स पर कैसे रिवाइस करना है तीन चार पास दिन देकर है ना वो सब मैं आपको गाइडिस दूँगा आपको एक हिंट दूँगा मैं इसके रिगाडिंग ठीक है अच्छा पहला ये चीज हो गया कि आइडल टाइम कब है जल से जल ठीक है उसके लावा सर हमारा सीक्वेंस क्या होना चाहिए क्लासिस करने का तो मैंने एक सीक्वेंस मुझे लगता है follow करना चाहिए आपको सबसे पहला आप FR या AFM दोनों में से कोई भी कर लो प्रिफर्ड आप पहले FR करो फिर AFM करो सर ऐसा क्यों बोध इस सब्जेक्ट्स हाव दे लीस्ट अमेंडमेंट्मेंट्स ठीक है simple logic है और practical भी है तो आपको मज़ा आजाएगा करने में ये करने के बाद आपको आपके जो self-place module है वो कर लेने चाहिए ठीक है मेरा ऐसा मान of course you can tweak it a little bit as per your convenience उसके बाद दो alternatives है पहला alternative आप ये complete करने के बाद audit DT IDT कर लो IBS मतलब integrated case studies आपका एक subject है जिसमें mix of everything आएगा वो तो last में करना है वो last में रखना तो आप ये करने के बाद या तो audit DT IDT कर लो ये का option होता है या फिर option number two आप ऐसे भी कर सकते हो आप पहले DT IDT कर लो DT और IDT और उसके बाद आप audit कर सकते हो उसके बाद आप क्या कर सकते हो audit कर सकते हो सर आप कौन से suggest करोगे मैं normally ऐसा मानता हूँ कि अगर आपका theory अच्छा है तो आपको audit पहले कर लेना चाहिए लेकिन theory अगर तोड़ा weak है जैसे मेरे को याद नहीं लगता theory ठीक है मेरे को ऐसा है कि theory पढ़लू याद नहीं लगता तो मैं तो लाश में करना चाहता हूँ कि आप आराम से करूँगा बट डिपेंड्स हाँ आपने बाकी classes कितने पहले complete कर लिए ऐसा तो वो आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो बट आपको पहले ये करना चाहिए अच्छा जब classes करेंगे तो sir हमको कूँसी classes करनी चाहिए फास्ट रेक की regular तो इसलिए मैं कहता हो जल्दी शुरू करना ताकि आप सब की regular batches कर पाओ regular batch में कैसा होता है चीज़ा आराम से जाती है समय मिलता है खुद दिमाग लगाने का time मिलेगा खुद पैक्टेस करने का time मिलेगा है ना तो regular batch is always preferred लास्ट में जाके time constraint होता है तो एक का subject का फास्ट के लिए ठीक है इसलिए मैं कहरो जल्दी शुरू करोगे तो best रहेगा जैसे for example sir FR है अगर हमको FR जल्दी करना तो हम कुन सा batch लेगा तो मैं बता देता है एक बर काफी बच्चे मेरे को पूछते तो अगर आप जाओगे ना BB virtuals की website पे तो go on video lectures ठीक है इधर आप CA final में financial reporting में जाना ठीक है इधर मेरा एक batch देखेगा CA final FR regular for mid 24 onwards आप यह best ले लेना ठीक है इसमें मैं सब कुछ cover कराऊंगा as per the new syllabus as per your attempt sir लेकिन हमारा attempt तो late है उसमें changes आए तो सबसे पहली बात FR में least changes है second thing changes है तो मैं हूँ न मैं आपको last तक आपके जो भी attempt में changes है वो सब provide कराऊंगा तो changes क्या होते कुछ नहीं ICI हर attempt में जब 8 भी release करता है तो कुछ-कुछ नए question ले आता है बस वो ही नए questions होते है तो उसका जो compilation होता है कि अब से लेकर जब सा आपने बैस्ट अब से लेकर आपके attempt तक जो भी additional questions है उसका जो additional question का sheet है और उसके वीडियोज है तो सब मैं ही दूँगा आपको चेता हो आप मेरे टेलिग्राम पर जाके देख लो मैंने पुराने बच्चों को भी दिया हूँ है suppose for example अभी edition 8 चल रही है तो suppose इनोंने edition 7 से पढ़ाई की थी तो edition 7 से edition 8 का transition PDF मैं ही देता हूँ suppose इनने edition 6 लिया था तो 6 से 7 का PDF मैं देता हूँ जो एक्ष्टा questions है तो वो tension लेने का जरूवत नहीं है वो आपके साथ last तक मैं हूँ तो उसका अलाज ही नहीं कि classes ही नहीं करोगे ऐसा आप कितनी classes डिले करते वे चलोगे तुम समझ जो class पते कैसा होता है अपने बाद जब समय ज़्यादा होता है तो लगता है समय ज़्यादा है तो तक करते नहीं पर लेट करते पर लाश में जाके बोलते है अरे समय तो कम पड़ गया तो ज़्यादा समय रहना is always preferred ठीक है तो जल्दी शुरू कर लेना और एफर कैसे करना आपको मैंने बताया उसके लावा अब आपको मैंने sequence explain कर दिया अब सर हमको classes कब तक complete कर लेनी चाहिए मैं ऐसा मानता हूँ आपकी सारी classes आपको आपके attempt से 6 से 7 मेंने परे complete कर लेनी चाहिए फर एग्जामपल अगर आपका attempt है नवेंबर 26 ठीक है तो उससे 6 मेंने पहले मतलब एपरेल में के अराउंड classes complete कर लो है ना मतलब अराउंड 6-7 months last you should have for self-practice लास्ट में जाके एका class बजगई that is okay बट मोटा मोटी आपका 70-80% syllabus with the classes should be completed second thing how to cover the amendments तो जो भी आप class लेते हो ना हर respective faculty अपना-पना amendments प्रोवाइड करवाता वाचलता जैसे FR में मैंने क्या बोला आपने class ली तो tension है मेरी हो गई आपकी tension नहीं रही तो जो भी changes है मैं देता वाच चलूँगा और मैंने आपको sequence ही वैसा बता है जो classes आपने latest latest करी है वो तो आपने एकदम latest की होगी जो आप पहले-पहले करोगे FR पहले करोगे कोई दिक्कत निया भाई चिंज़ आते ही नहीं concept चली का चिंज़ ओएगा debit तो debit तो credit ही है भाई index तो index ही हो तो ना चिंज़ होने वाला है questions आएगी करवा दूँगा ना क्या दिक्कत है भाई ठीक है टेंशन मत लेना उसके लावा सर हमारे attend पक return कैसा रखे that is the biggest question मैं आपको छोड़ा सा idea देता हूँ बाकी वैसे मैं retention की detailed strategy FR की अपने batch के last video में share करूँगा आपके साथ बट अभी भी idea देता हूँ क्या करने का जबी भी classes लेते हो ना class के साथ एक तो daily revise करने का ठीक है FR में sir daily मतलब जो हम पढ़ेंगे वो revise करने है उसके लापको motivated मैं रखूँगा मैं आपसे revision करवा लूँँ वो class के अंदर आपको सिए class माने की देरी है वो समय करवा लूँगा आपसे बाके जब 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 बता रहा हूँ daily revise करने क्लास के साथ जब पूरी batch हो जाए ना तो अगली batch तुरंदी शुरू करने का subject complete होने के बाद उसको 10-12 दिन देने का और एक बार अच्छे से revise कर लेने का तो आपके दिमाग के अंदरो fit in हो जाए ठीक है और उसके बाद सब्बोज आपका टन धाई साल बाद है तो every 7-8 months में एक बार उठाके उस subject को revise कर लेने का सरित्ता समय कैसे होगा हम तो भीच में बाकी चीज़े कर रहे होंगे तो पूरा-पूरा दिन देना ही नहीं आपको जैसे FR में हमें हर attempt के लिए FR का marathon कंड़क करता हूँ उस respective attempt के लिए दो दिन में पूरा FR revise कर वाता हूँ तो वो दो दिन आके marathon बैठ जाने का अपने को कुण सा master होने का है फिलाल के लिए अपने को सिफ चीजे अपने लिंक में रहनी चीजे दिमाग में रहनी चीजे टेच में रहना चीजे सबजेक के तो टेच में रहने के लिए दो दिन का marathon देखने का तो ऐसा माल लो FR का classes किया class के बाद तुरंट revise किया और एवरी 6-7 महिने में वो दो दिन FR को दे दिया marathon देखकर बस मैं बता रहो याद हो जाएगा पूरा का पूरा एदम मज़ा आ जाएगा तुम लोगो ठीक है और एक और बात आपको बताता हूँ जब आप classes करते हो ना तो अपना आप से यह उमीद रखना ही मत कि मैं आगे दाके भूलूंगा ही नी सब भूलते है ठीक है अगर मैं भी FR को 2 साल तक नहीं पड़ू मैं भी भूल जाऊँगा ठीक है तो इसका इलाज किया है इसका इलाज कुछ नहीं acceptance है कि भूलेगे कोई दिक्कत नहीं है बट आपको याद कराना मेरी जिम्मेदारी है ठीक है रिविजन वीडियो में डालते रहता यूटूब पे वो देखने का टच में रहने का तो सब याद रहेगा तो वो टेंशन मत लेना बाकी रिटेन करने की डिटेल स्राटजी आपको बताऊंगा मैं मतलब पूरा बैस देख लो के उसके बाद बेटर बता पाऊंगा आपको मैं ठीक है तो उसका टेंशन मत लेना उसके लावा कैसे रिवाइस करना है मैंने जैसे आपको बताया हर 6-7 मंच में दोतो दिन देने का मैराथोन देखने का पूरा आपका रिवाइस हो जाएगा बढ़िया तरीके से सेम यू कर अपलाई फूर अल दी सब्चेक्ट है ठीक है अब मैं कुछ प्रो टिप्स देने वाला हूँ आपके लिए specially सबसे पहरे जब आप क्लास करोगे सबसे बड़ी गलती क्या करता है इंसान और वो गलती एफार एफम में करता है क्यों नया नया क्लास लेता है ना पहला पहला तो जब अटेम को बहुत समय होता है आपन बहुत लिने नट रहे था आपन बोलते है छोड़ना यार दो दिन क्लास में इस हुआ क्या दिक्क्यत है दो दिन का लेक्चर नहीं देखा क्या दिक्क्यत है सबसे बड़ी गलती तो classes समय से देखना और daily revise करना बराबर पता सब को है class का revise daily करना है करते बहुत कम है और जो करते वो pass हो जाते तो पहले चीज़ आपको revise daily करना है सर class तो revise कर ली test नहीं दिये सर ये मत करना class test देते भी चलो वैसे मैं जब class लेता हूँ तो मैं every one two weeks में जो भी पढ़ाया उसका मैं test लेता हूँ तो वो test आपको देना चाहिए वो test आपको class के अंदर ही मिल जाएगा ठीक है उसका checking वगएरा कैसे होता है सर वो सब के लिए मैं test check guidance video भी provide कर वाता हूँ प्रोवाइड तो यू start early जैसे मैंने बता है this is a pro tip discipline रहना मतलब normally क्या होता है just for example अगर मैं ये batch की बात भी करूँ ना ये batch चालू हुई थी अभी मे के महिने में ठीक है तो now अगर आप लोग है तो you will go for the recorded batch बराबर तो इसमें सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है discipline नहीं रहता है चार दिन देखा पाँवे छटी दिन छुट्टी फिर दो दिन छुट्टी तो बोलते है चुट्टी के छुट्टी होगे अब छोड़ो बाद में देखेंगे ये मत करना ठीक है ये प्लान है ये अचीव करना है simple है ना और मैं ये नहीं बोला हो कि यू विल स्टे मोटिवेटेड़ और डिस्लिप्रेंट फर हंडेड देज अटर स्ट्रेच भाई आप सौ में से 90 देज भी होगे ना डिस्लिप्रेन बस हो गया तुम समझे हो दो-तीन दिन तो आता है नहीं होती उस दिन पड़ाई कोई बात नहीं बड़ो दो-तीन दिन दो-तीन सो दिन नहीं बनना चीए साल का ऐसा ये बात ध्यान लगना तो always remember you have to share discipline उसके अलावा जब आप पड़ाई कर रहे हो ना एक चीज है न हमेशा है विजुलाईज करके चलना कि मुझे सीए मेरे पहला टेम्ट में क्लियर करना है ठीक है मतलब जिनका अटेम्ट लंब मैं उनके लिए कह रहा हूँ जो पहला अटेम्ट देंगे अभी ये इसमें मैं ऐसा मानता हूँ फर्स अटेम्ट इस अलवस गोल्ड अटेम्ट ठीक है नो ओफेंज टो अन्यवन विजुल ऊव्ड़िपल अटेम्ट मैं कोई उफेंज से बात नहीं कह रहा हूँ मतलब ऐसा बुरा मत मान जाना बट आम सेङ्ग पहला अटेम्ट is always the golden attempt why मुझे लगता सबसे ज़्यादा महरत इंसान अपने पहले टेम में करते है उसको प्लीज जाया मत जाने देना तो जान लगा देना और उसके लिए आपको सिफ बेसिक बेसिक चीजे करनी है daily class देखना revise करना discipline रहना बस and always aspire to aim for a rank aspire करने में कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अगर आपन किसी चीज के बारे में visualize करेंगे ही नहीं तो आपन उस दिशा में का भी बढ़ेंगे ही नहीं when you think for something आप देखना जब आप rank के लिए सोचोगे न automatically आपके preparation है न आप उस लिएल में सोचोगे कि ranker होता तो ऐसा करता ranker होता तो क्या करता तो thinking वहाँ जलती है and when you aim for the sky गिरेंगे तो भी pass में गिरी जाएंगे न rank नहीं है तो कि आप पास तो ही जाएंगे but always aspire for a rank मुझे ऐसा लगता है ठीक है so this is something which you should always focus on ठीक है तो iPad बंद होगे anyways तो यही से मुझे आपको guide करना था तो please आप यह सब basic basic चीजों का ध्यान रखना उसके अलावा जैसे मैंने बता है last time वापस से बता दू अगर आपको FR के class लेनी है go for the regular batch latest batch है everything is amended मैंने उसके लिए पूरी मतलब जितने भी आज तक के questions है MTPs, RTPs सब include करके आपके लिए batch launch किये भाई है न it is an ongoing batch also मतलब वो ongoing batch है भी वो batch चलेगी September end तक ठीक है but of course आप recorded version लेना उसमें जो भी lectures लेता रहूंगा daily base पर upload होते वे चलेंगे ठीक है तो this is it for the video अगर मैंने कोई point miss out कर दिया please comment section आपके comment जरू करना और अगर by chance अगर आपने video last तक देखिये न तो please बता के जाना कि आप last तक थे यहाँ ठीक है तो इसी बात पर session को करते राप up I hope this was helpful for you helpful लेगा share जरू करना दोस्तों के साथ और मिलते हैं ऐसी किसी session में मैं guide करता रहूँगा आपके लिए कुछ छूड़ गया तो comment में बता देना मैं उसको पर वीडियो बना दूँगा okay so thank you so much everyone bye everyone take care see you